Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल स्टडी करेंगे सिप्रोफ्लॉक्सासिन टैबलेट के बारे में। तो हम उसके बेसिक यूज़ के बारे में जानेंगे कि ये मेडिसिन का सबसे पहले तो बेसिक यूज़ जानना ज़रूरी है कि कौन सी अलग-अलग मेडिकल कंडीशंस के अंदर इसको प्रिस्क्राइब किया जाता है, एज वेल एज ये किस तरह से अपना काम करेगी, इसलिए जानना ज़रूरी है उसकी मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। फिर उसके डोज को जानना ज़रूरी है, बिकॉज यहाँ पे आप देख सकते हैं उसके फिल्म कोटेड टैबलेट कि जिसकी स्ट्रेंथ है 500 mg। फिर यहाँ पे जो उसके जो डे-, दूसरे टैबलेट है सिप्रोफ्लॉक्सासिन टैबलेट, उसकी स्ट्रेंथ है 250 mg। फिर यहाँ पे आप उसका इंजेक्शन भी देख सकते हैं, सिप्रोफ्लॉक्सासिन इंजेक्शन 400 mg पर 40 ml, मतलब कि 10 mg पर ml के डोजेस में भी ये इंजेक्शन अवेलेबल होता है। एज वेल एज उसके जो आई एंड ईयर ड्रॉप्स भी अवेलेबल है मार्केट के अंदर। तो ये सभी को कौ-, कितने डोज के अंदर यूज़ किया जाता है, एज वेल एज जानना ज़रूरी है इसके साइड इफ़ेक्ट्स कि इसको एक्सेसिव अमाउंट में लेने से क्या साइड इफ़ेक्ट प्रोड्यूस होते हैं, एंड कॉन्ट्राइंडिकेशन एंड वार्निंग्स भी खास ज़रूरी है, बिकॉज ऐसे कौन से कंडीशन है कि उस वक्त सिप्रोफ्लॉक्सासिन को यूज़ ना करें। तो जानते हैं अब detail information about this medication ciprofloxacin. So expert lecture by Amar sir. Thank you for being 1 lakh family of PHARMAROCKS. Subscribe करिए चैनल, यूज़ करिए PHARMAROCKS, एक्सेस करिए study material, test series and video lecture on app PHARMAROCKS. अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड करिए app PHARMAROCKS Google Play Store पर से। अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी आपको डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। तो सबसे पहले जानिए सिप्रोफ्लॉक्सासिन मेडिसिन के बारे में। तो सिप्रोफ्लॉक्सासिन क्या है? तो ciprofloxacin it is a antibiotic use to treat number of bacterial infection. बहुत सारे जो अलग-अलग बैक्टीरियल इन्फेक्शंस होते हैं उसको ट्रीट करने के लिए सिप्रोफ्लॉक्सासिन जो है वो यूज़ होता है। It is a one of the popular medication from the medication class fluoroquinolones. कि एंटीबायोटिक्स के अंदर ये पूरा क्लास है मेडिसिन का कि जिसको हम कहते हैं फ्लोरोक्विनोलोन्स। तो सिप्रोफ्लॉक्सासिन भी one of the popular medication from the medicine class fluoroquinolone. तो ये खास याद रखें कि सिप्रोफ्लॉक्सासिन जो है वो फ्लोरोक्विनोलोन है and it is the most potent. ये खास समझिए ये वर्ड मोस्ट पोटेंट मतलब कि सबसे ज़्यादा effective and powerful First generation fluoroquinolone active against the broad range of bacteria. बहुत सारे नंबर ऑफ बैक्टीरियल इन्फेक्शन के सामने ये इफेक्टिव है और उसमें से आप देखिए तो एरोबिक ग्राम नेगेटिव बेसिली जो बैक्टीरिया होते हैं, एंटेरोबैक्टीरिया सी एंड नेसेरिया, ये सभी जो बैक्टीरियल अलग अलग जो स्पीसीज होती है उनके इन्फेक्शन के कारण समझो कि अलग अलग ऐसे मेडिकल कॉम्प्लिकेशंस हुए हैं तो उसको ट्रीट करने के लिए हम सिप्रोफ्लॉक्सासिन को यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे उसका मार्केटेड फॉर्मुलेशन देख सकते हैं सिप्ला का कि ciprofloxacin hydrochloride tablet as per the IP, और उसकी जो स्ट्रेंथ है वो है 500 mg की स्ट्रेंथ में वो अवेलेबल है। तो ये टैबलेट आप देख सकते हैं उसकी 500 mg। Next जानते हैं उसके बेसिक यूज़ के बारे में। बेसिक यूज़ खास समझ लीजिए because इसी पर से आपको पता चलेगा कि उसके इंडिकेशंस वगैरह क्या होते हैं। तो सबसे पहले तो बोन एंड जॉइंट्स रिलेटेड जो इन्फेक्शंस होते हैं उसके अंदर एज अ एंटीबायोटिक ये काफ़ी असरदार साबित होता है कि जब अलग अलग बोन एंड जॉइंट्स के इन्फेक्शन होते हैं उस वक्त ये अच्छे से यूज़ किया जाता है। Second, intra abdominal infection. Intra abdominal मतलब कि जब हमारी एब्डोमिनल कैविटी में के अंदर बैक्टीरिया रिलेटेड कोई भी इन्फेक्शन हुआ है तो उसको क्योर करने के लिए ये जो है वो इफ़ेक्टिव साबित होता है। Certain type of infectious diarrhoea, ऐसे डायरिया की जो नॉर्मल मेडिकेशन से ट्रीट नहीं हो रहा है तो उस वक्त सिप्रोफ्लॉक्सासिन को यूज़ किया जाता है with metronidazole to cure that diarrhoea के ऐसे डायरिया की कंडीशन की जो दूसरे कोई मेडिकेशन से ट्रीट नहीं हो रही है तो उस वक्त सिप्रोफ्लॉक्सासिन को यूज़ किया जाता है और साथ में कॉम्बिनेशन में मेट्रोनिडाजोल भी यूज़ करते हैं। फिर जो अलग अलग आर टी आईज़ होते हैं कि respiratory tract related infection, R T I के अंदर भी ये काफ़ी इफ़ेक्टिव साबित होती है। उसके अलावा जो अलग अलग स्किन इन्फेक्शंस होते हैं तो चौथा नंबर का उसका बेसिक यूज़ आरटीआई। पांचवा नंबर का आप देखो तो स्किन इन्फेक्शन के अंदर काफ़ी असरदार साबित होता है। टाइफाइड फीवर के अंदर भी सिप्रोफ्लॉक्सासिन जो है वो उसके टैबलेट्स भी दिया जाता है, इवन ज़रूरत पड़े तो उसको इंजेक्शन के तौर पे भी दिया जाता है। फिर जो अलग अलग यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शंस होते हैं यूटीआईज के अंदर भी ये यूज़ होता है कि जैसे नॉरफ्लॉक्स यूज़ करते हैं यूटीआई के अंदर, सेम लाइक that सिप्रोफ्लॉक्सासिन भी प्रिस्क्राइब किया जाता है।
और आठवां नंबर का उसका यूज़ हम देखें तो bacterial infection in the eye and ear, कि आंखों के अंदर जब बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है उस वक्त भी जो अलग अलग आई ड्रॉप्स वगैरह होते हैं सिप्रोफ्लॉक्सासिन के, वो असरदार साबित होते हैं। एज वेल एज यहाँ पे जो आप देख सकते हैं कि ईयर के अंदर जब इन्फेक्शन होता है तो ईयर इन्फेक्शन को भी ट्रीट करने के लिए सिप्रोफ्लॉक्सासिन के eye drops and ear drops जो होते हैं वो असरदार साबित होते हैं। तो ये है उसके बेसिक यूज़ के बारे में। अलग अलग उसके डोजेस फॉर्म आप देखें तो सिप्रोफ्लॉक्सासिन की जो टैबलेट्स अवेलेबल होती है मार्केट में, कि यहाँ पे उसके टैबलेट्स देख सकते हैं आप as per the I P five hundred M G tablet. फिर ये उसके फिल्म कोटेड टैबलेट है कि वो भी उसकी स्ट्रेंथ है 500 hundred M G, even two fifty M G के टैबलेट्स भी अवेलेबल है मार्केट में। फिर उसके आई एंड ईयर ड्रॉप्स आप देख सकते हैं कि सिप्रोफ्लॉक्सासिन के eye drops and the ear drops, IV injections भी उसके अवेलेबल है कि ciprofloxacin injection as per the USP 400 M G per 40 M L and 10 M G per M L के कॉन्सेंट्रेशन में ये अवेलेबल होता है। और यहाँ पे इंस्ट्रक्शन लिखिए, देखिए कि dilute before use for intravenous infusion, मतलब कि सिर्फ इंट्रावेनसली ही ये इंजेक्शन पेशेंट को दिए जाते हैं। एज वेल एज जो इंट्रावेनस जो ड्रिप लगाई जाती है उसके अंदर ये खास यूज़ होते हैं। साथों साथ उसके आई ड्रॉप्स अवेलेबल है एंड ईयर ड्रॉप्स। तो eye drops, ear drops, tablet dosage form and the injection, तो ये चार पॉपुलर डोजेस फॉर्म के अंदर सिप्रोफ्लॉक्सासिन जो है वो अवेलेबल होता है। उसके डोज जान ले खास कि जो इक्विवेलेंट डोज हम देखें तो ये साइड है उस सिप्रोफ्लॉक्सासिन के ओरल डोज और सामने उसका इक्विवेलेंट इंट्रावेनस डोज, कि ओरल की जो टैबलेट के फॉर्म में है और आईवी की जो स्पेशली इंजेक्शंस के फॉर्म में है। तो ये सिप्रोफ्लॉक्सासिन का जो ओरल डोज है वो इक्विवेलेंट बनता है सिप्रोफ्लॉक्सासिन के आईवी से। तो वो कब बनता है कि जब कोई पर्सन 250 mg के टैबलेट्स लेता है एवरी 12 आवर्स। तो यहाँ पे देखिए सिप्रोफ्लॉक्सासिन की जो टैबलेट है 250 mg, तो उसका ये जो डोज इक्विवेलेंट बनेगा 200 mg intravenous every 12 hour की। जब 200 mg intravenously उसको दिया जाएगा किसी भी पर्सन को, तो ये दोनों डोज जो है वे एक दूसरे के इक्विवेलेंट बन जाएंगे। सेकंड, 500 mg की जो टैबलेट्स लेता है समझो कि पर्सन, तो उसके रिलेटेड इक्विवेलेंट डोज है 400 mg intravenous every 12 hour.
और समझो कि कोई सेवन फिफ्टी एम जी के टैबलेट लेता है तो उसके इक्विवेलेंट रहेगा four hundred M G intravenous every eight hour. तो इस तरह से डोजिंग में समझो कि two fifty M G person लेता है या फिर यही टैबलेट को टू टाइम से दे लेता है या फिर उसको थ्री टाइम से दे लेता है, तो वो हो जाएगा उसका सेवन फिफ्टी एम जी tablet का जो इक्विवेलेंट डोज, या फिर फाइव हंड्रेड एम जी के जो टैबलेट्स है वो भी डायरेक्टली पेशेंट जो है वो ले सकता है। उसके जो डोज की हम बात करें तो यूजुअली लोअर डोज मतलब कि टू फिफ्टी एम जी वाली जो टैबलेट है उससे क्योर हो जाता है। तो ये खास ध्यान रखें कि start with low dose. Low dose से यूज़ करने का बेनिफिट ये है कि साइड इफ़ेक्ट्स उसके कम हो सकते हैं, एज वेल एज जो बॉडी आपकी टू फिफ्टी एम जी में ही क्योर करवा देती है इन्फेक्शन को, तो हायर डोजेज लेने की फिर आगे ज़रूरत नहीं रहती। तो कोई भी थेरेपी के अंदर, कोई भी मेडिसिन के अंदर ज़रूरी है कि हमेशा आप लोअर डोज से ही स्टार्ट करें कि जिससे कोई साइड इफ़ेक्ट ना हो और कोई कॉम्प्लिकेशन ना हो। तो ये थे अलग-अलग सिप्रोफ्लोक्सासिन के डोजेस। तो ये खास आपके लिए इम्पोर्टेंट है कि कितना टैबलेट और कितना इंट्रावेनस एक दूसरे के इक्विवेलेंट होते हैं, ये खास जानना ज़रूरी है। उसकी मैकेनिज़्म कैसे, तो ये खास जान लेते कि किसी भी बैक्टीरिया के अंदर के चाहे वो ग्राम पॉजिटिव हो या फिर ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया, तो दोनों के सामने ये इफ़ेक्टिव है। And it function by inhibiting type two topoisomerase, कि जिसको हम कहते हैं डीएनए गायरेस। तो इसका रोल समझिए कि type two topoisomerase and topoisomerase four. तो ये जो टोपोआइसोमरेज होते हैं इनका मेन रोल क्या होता है, तो ये टोपोआइसोमरेज वन है समझो, तो कट द वन स्ट्रैंड की जो अलग-अलग बैक्टीरिया के जो डीएनए होते हैं उनका जो जेनेटिक मटेरियल होता है, उनका जो रेप्लिकेशन का जो प्रोसेस होता है, उस वक्त ये जो एंजाइम्स होते हैं वो उसके अंदर हेल्प करते हैं। तो अगर समझो कि ये एंजाइम्स ही इनहिबिट हो जाते हैं तो आगे जाके जब बैक्टीरिया को अपना सेल वॉल का सिंथेसिस करना हो या फिर उसको अपना सेल डिवीज़न करना हो तो ज़रूरी होते ही ये एंजाइम्स का। अगर समझो कि ये जो मेडिकेशन ये दोनों एंजाइम को ही इनहिबिट कर दे तो सेल डिवीज़न के लिए ये एंजाइम्स नहीं मिलेंगे, मतलब कि ये एंजाइम्स हो जाएंगे डिसेबल। अगर ये एंजाइम्स नहीं होंगे तो आगे जाके जो सेल है वो अपना सेल डिवीज़न नहीं करवा पाएगा और सेल डिवीज़न नहीं होगा तो उसके कारण हो जाएगी सेल की डेथ। तो सिप्रोफ्लॉक्सासिन ऐसी मेडिकेशन है कि वो ये जो एंजाइम्स है कि जो ज़रूरी है ये सेल डिवीज़न के प्रोसेस के लिए, उसको ही इनहिबिट कर देती है। अब सेल डिवीज़न इनहिबिट हो जाएगा तो आगे जाके वो सेल अपना रेप्लिकेशन नहीं करवा कर पाएगा, उसका डिवीज़न नहीं होगा और आगे जाके उसकी डेथ हो जाएगी। तो इस तरह से ये मेडिकेशन अपनी इफ़ेक्ट दिखाती है सिप्रोफ्लॉक्सासिन। उसके इंडिकेशंस हम देखें तो ससेप्टिबल इन्फेक्शंस जैसे कि लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक है, acute exacerbations of chronic bronchitis मतलब कि ई सी बी की जो रिलेटेड टू है आर टी आईज की जो रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शंस हम कहते हैं उसके अंदर काफ़ी ये इफ़ेक्टिव साबित होता है। Skin and skin structure related infections, bone and joint के इन्फेक्शन, एक्यूट साइनसाइटिस के अंदर, कॉम्प्लिकेटेड इंट्रा एब्डोमिनल जो इन्फेक्शंस होते हैं और उसमें डब्ल्यू मतलब कि विथ, ये इसका मतलब होता है कि विथ कॉम्बिनेशन टू मेट्रोनिडाजोल, मेट्रोनिडाजोल के साथ इसका कॉम्बिनेशन जिसको हम मेट्रोसिप्रो भी कहते हैं, ये कॉम्बिनेशन काफ़ी फेमस बनता है मेट्रो एंड सिप्रो। तो मेट्रोनिडाजोल के साथ कॉम्बिनेशन में सिप्रोफ्लॉक्सासिन यूज़ किया जाता है इन कॉम्प्लिकेटेड इंट्रा एब्डोमिनल इन्फेक्शंस की, उसके कारण समझो कि डायरिया भी हो जाता है, डिसेंट्री जैसे भी कंडीशन प्रोड्यूस होती है, तो उस वक्त ये कॉम्बिनेशन काफ़ी इफेक्टिव साबित होता है। फिर urinary tract infection and chronic bacterial prostatitis, तो bacterial prostatitis as well as जो यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शंस होते हैं यूटीआईज, उसके अंदर भी ये काफ़ी इफेक्टिव साबित होता है ciprofloxacin and acute uncomplicated cystitis in female. तो ये सब अलग अलग जो मेडिकल कंडीशन के इसके अंदर ये काफ़ी इफ़ेक्टिव साबित होता है सिप्रोफ्लॉक्सासिन। अब जानते हैं उसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स। तो इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट के तौर पे पर्सन को जो है वो नोजिया हो सकता है, वॉमिटिंग हो सकती है, उसके अलावा डायरिया भी कोई बार होता है कि अगर समझो कि एक्सेसिव डोज यूज़ हो जाता है, कि जो अभी हमने बात की कि 250 एम जी समझो कि प्रॉपर डोज से समझो कि पेशेंट क्योर हो जाता है और वही पेशेंट 500 एम जी या फिर उससे ज़्यादा 750 या फिर 1000 एम जी उतने हायर डोजेस समझो कि ले लेता है 250 फिफ्टी के कंपेयर में, तो हायर डोजेस के कारण कंडीशन जो है वो और ख़राब हो सकती है और पेशेंट को डायरिया भी हो सकता है एज अ साइड इफ़ेक्ट। तो ज़रूरी है कि लोअर डोज से स्टार्ट करें, लोअर डोज से फ़र्क नहीं पड़ता तो फिर प्रॉपर हेल्थ केयर प्रोवाइडर की एडवाइस के साथ उसका जो डोज है वो इंक्रीज़ किया जाता है। फिर दूसरे साइड इफ़ेक्ट है उसकी स्टमक पेन, कि लोअर जो एब्डोमिनल का जो पोर्शन है या फिर जो स्टमक का पोर्शन है वहाँ पे पेन हो सकता है उसके कारण, वजाइनल इचिंग और डिस्चार्ज हो सकता है उसके कारण, हेडेक हो सकता है एंड एबनॉर्मल लीवर फंक्शन वगैरह भी हो सकते हैं due to the side effect of ciprofloxacin. अब उसके जान लेते हैं कॉन्ट्राइंडिकेशंस की कौन से कंडीशन में उसको यूज़ ना करें। तो डू नॉट यूज़, कब यूज़ नहीं करना है, तो सबसे पहले तो प्रेगनेंसी एंड ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान उसको यूज़ ना करें। Second, diarrhoea from infection with Clostridium difficile bacteria. तो अगर समझे कि पेशेंट को ये बैक्टीरिया के इन्फेक्शन के कारण डायरिया हुआ है तो उस वक्त सिप्रोफ्लॉक्सासिन को यूज़ ना करें, because सिप्रोफ्लॉक्सासिन जो है वो इफेक्टिव साबित नहीं होगा। तो उसके ऑप्शन में आप दूसरे एंटीबायोटिक्स वगैरह जो है वो ट्राई कर सकते हैं। तीसरा कि जिनको डायबिटीज़ है एंड ऐसे पर्सन की जिनका साथ ही ब्लड शुगर लो है, मतलब कि दोनों कंडीशन, एक डायबिटीज़ की condition and also with low blood sugar वाले पेशेंट, तो दोनों कंडीशन की एक हाई ब्लड शुगर है या फिर लो ब्लड शुगर है या फिर डायबिटीज़ रिलेटेड प्रॉब्लम है या फिर हाइपोग्लाइसेमिया है, तो दोनों में उसको यूज़ ना करें। फिर ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेस डेफिशिएंसी, जिसको जी सिक्स पी डी करके जो डेफिशिएंसी हम कहते हैं वो है, उसके अंदर ही भी यूज़ ना करें। Low amount of magnesium in blood, जिनकी बॉडी के अंदर मैग्नीशियम ऑलरेडी लो अमाउंट में है तो उन लोगों को भी सिप्रोफ्लॉक्सासिन ना दे। Low amount of potassium in blood, कि मैग्नीशियम के साथ पोटेशियम भी काफ़ी कम है तो ऐसे पेशेंट को भी सिप्रोफ्लॉक्सासिन यूज़ नहीं करनी चाहिए। एंड लो सीजर थ्रेशोल्ड वाले पेशेंट उनको भी यूज़ ना करें। एंड स्यूडो ट्यूमर सेरेब्री, तो ये सभी ऐसे कंडीशन है कि जिसके अंदर कॉन्ट्रा इंडिकेशन को सिप्रोफ्लॉक्सासिन जो है वो कॉन्ट्रा इंडिकेशंस के लिस्ट में है और ऐसी कंडीशन में उसको यूज़ ना करें।
तो ये था हमारा special lecture about the ciprofloxacin. PHARMAROCKS के जो लेक्चर्स होते हैं उसके पीडीएफ आपको PHARMAROCKS के मोबाइल ऐप पर मिल जाएंगे कि PDF and PPTs of the lecture, rapid revision notes, affordable price के अंदर कि जो यूज़फुल रहेंगे सभी एग्जाम के लिए। तो thank you for watching. You join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, ऑल्सो यूज़ करिए ऐप PHARMAROCKS कि जहाँ पे एक्सेस कर सकते हैं study material, test series and the video lecture. So good luck and all the best.